दोस्तों, पटना हाईकोर्ट में नई भर्ती आई है तो चलिए इस नई भर्ती के बारे में संपूर्ण जानकारी देख लीजिए। बहुत ही अच्छा जॉब है, एग्जाम के आधार पर सिलेक्शन होने वाला है। सैलरी देखिएगा तो लेवल सात के अंतर्गत लगभग आपको सत्तर हज़ार सैलरी इसमें मिलने वाला है। और अगर आप दूसरे राज्य से है तो भी इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो चलिए इस भर्ती के बारे में संपूर्ण जानकारी देख लीजिए, कैसे क्या सिलेक्शन होगा, इस फॉर्म को कौन कौन फिलअप करेंगे। और हम आप लोगों को हमेशा संपूर्ण जानकारी देते हैं और 100 परसेंट सही जानकारी देते हैं। तो आज भी आप लोगों को संपूर्ण चीज़ें बताने वाले हैं। तो यह पटना हाईकोर्ट का ऑफिशियल वेबसाइट है। इसके बाद इसमें नीचे आइएगा तो यहाँ पर रिक्रूटमेंट सेक्शन है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एडवर्टाइजमेंट और कैसे क्या फॉर्म फिलअप करना है, अप्लाई ऑनलाइन का लिंक दिखेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, इक्कीस अक्टूबर 2022 आज ही के डेट का ये नोटिस है। तो चलिए इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिएगा अप्लाई ऑनलाइन का लिंक है, तो चलिए इस पर क्लिक करते हैं। और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देखिएगा तो इस बार क्या हुआ है कि एग्जाम का डेट भी दे दिया गया, परीक्षा कब ली जाएगी। तो इसी वेबसाइट से आपको फॉर्म फिलअप करना है। पहला चरण रजिस्ट्रेशन है, दूसरा पर्सनल डिटेल्स, इसके बाद educational details, photo signature upload करना है, इसके बाद प्रिंट और इसके बाद पर्सन रजिस्ट्रेशन कीजिएगा। इसके बाद पेमेंट का भी ऑप्शन आता है। तो जब रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा, यूज़र नेम पासवर्ड मिलेगा, फिर लॉगिन करके पेमेंट, ये सब चीज़ें आपको करना पड़ेगा। यहाँ पर आप देखिएगा दोस्तों, फॉर्म भराना 21 अक्टूबर 2022 यानी आज से ही शुरू है। लास्ट डेट 11 नवंबर 2022 रखा गया है। और इसके बाद देखिएगा पेमेंट का लास्ट डेट है 13 नवंबर 2022 और 8 जनवरी 2023 को परीक्षा भी ली जाएगी, तो यानी परीक्षा का भी डेट दे दिया गया है। तो चलिए यहाँ से सबसे पहले नोटिस डाउनलोड करते हैं और देख लीजिए इस फॉर्म को कौन-कौन फिलअप करेंगे, एग्जाम का पैटर्न क्या कुछ है, सभी चीज़ों के बारे में आप लोगों को पूरे डिटेल्स में बताने वाले हैं और सभी जानकारी आपको इसी वीडियो में मिलने वाला है। तो यहाँ पर देख सकते हैं हाई कोर्ट judicial at Patna, तो यानी पटना हाई कोर्ट के माध्यम से ये भर्ती आई है। और यहाँ पर पोस्ट नेम देखिएगा ट्रांसलेटर का है, रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन 2022 और 19 अक्टूबर 2022 है, पीएससी जीरो फोर दो हज़ार बाईस के अंतर्गत ये भर्ती दिया गया है। परीक्षा का डेट यहाँ पर देखिएगा तो 8 जनवरी 2023 को परीक्षा ली जाएगी। आज से फॉर्म भराना शुरू है, 11 नवंबर लास्ट डेट है। इसके बाद सैलरी के बारे में देखिएगा दोस्तों, तो ये जो पोस्ट है ग्रुप बी का पोस्ट है, आप देख सकते हैं कितना हायर है। सरकारी नौकरी का चार कैटेगरी होता है, group A, group B, group C, group D. तो ग्रुप बी का ये पोस्ट है, लेवल सात, चौवालीस हज़ार नौ सौ बेसिक सैलरी है। इसमें हाउस रेंट, महंगाई भत्ता और जो भी सुविधाएं दी जाती है सब कुछ जुटने के बाद शुरू में जो आपका सैलरी रहेगा, स्टार्टिंग का सैलरी दोस्तों सत्तर हज़ार रहेगा। तो आप देख सकते हैं कितना अधिक सैलरी है, इसलिए आपको इस फॉर्म को जरूर फिलअप कर देना है। एग्जाम के आधार पर ही आपका सिलेक्शन होने वाला है। तो यह जो भर्ती है पटना हाईकोर्ट के अंतर्गत है, सब कुछ यहाँ पर लिखा हुआ है। अब अन्य चीज़ों के बारे में देखिएगा तो फिर आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। चलिए देख लीजिए क्या कुछ इसमें योग्यता रखा गया, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हम देखिएगा तो पहला यहाँ पर है नेशनलिटी, यानी भारत का नागरिक होना चाहिए। अगर आप दूसरे राज्य से हैं तो भी इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। साथ ही आपको एग्जाम का पैटर्न भी देख लेना है, जिससे अभी से आपको पता रहेगा कि इस फॉर्म में भरने के बाद कैसे क्या सिलेक्शन होता है, एग्जाम कितने क्या मार्क्स का होगा।
फिजिकल फिटनेस, तो ये सब चीज़ें सभी जॉब में मांगा जाता है। इसके बाद देखिएगा यहाँ पर विवाहित, अविवाहित, ये सब चीज़ें मांगा जा रहा है। एज लिमिट देखिएगा तो एज लिमिट यहाँ पर मिनिमम का जो कंडीशन अट्ठारह साल है, ये मांगा जा रहा है एक जनवरी 2022 को। एक जनवरी 2022 को अगर आपका एज मिनिमम अट्ठारह साल कंप्लीट हो गया है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर देखिएगा अनरिजर्व ई डब्ल्यू एस के लिए तो सैंतीस साल है मैक्सिमम का कंडीशन। और इसके बाद देखिएगा अनरिजर्व यानी जनरल कैटेगरी में महिलाओं के लिए तीन साल का छूट चालीस साल है। यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ भी दे दिया गया, काउंट करके एक जनवरी 2022 के अकॉर्डिंग होना चाहिए। अगर आप B C B C category से आते हैं, बिहार में क्या होता है ओ बी सी का दो पार्ट होता है, बी सी ई बी सी। और अगर आप आरक्षण का लाभ लेना चाहते हैं तो सिर्फ बी सी ई बी सी प्रमाण पत्र से काम नहीं चलेगा, एन सी एल यानी नॉन क्रीमी लेयर प्रमाण पत्र आपको बनाना पड़ेगा। ये B C B C category सबसे पहले आपको ब्लॉक से आप जिस कैटेगरी से आते हैं कन्फर्म होने के बाद अप्लाई कीजिएगा जाति आवासीय आय के लिए। इसके बाद ये बनेगा नॉन क्रीमी लेयर यानी आपके परिवार का इनकम आठ लाख से कम है। तो इसमें चालीस साल का कंडीशन एस सी एस टी साथ है, पुरुष महिला दोनों के लिए बयालीस साल। एन सी एल सिर्फ B C B C category वालों को बनाना पड़ता है। दिव्यांग अभ्यर्थियों में उम्र में छूट रहता है दस साल का, तो सैंतालीस साल यहाँ पर कंडीशन, ये सब चीज़ें दिया हुआ है। तो चलिए यहाँ पर और चीज़ें के बारे में देखिए। यहाँ पर है प्रीफेंशनल क्वालिफिकेशन, तो ये ज़रूरी नहीं होता है। आरक्षण यहाँ पर शेड्यूल ट्राइब, शेड्यूल कास्ट यानी एससी में सोलह प्रतिशत आरक्षण दिया जाता है। इन सभी चीज़ों के बारे में उसी अनुसार यहाँ पर सीट का बंटवारा सब कुछ किया गया है। इसके बाद देखिएगा दोस्तों mode of selection. Mode of selection तीन चरणों में, रिटेन टेस्ट है, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट है, इंटरव्यू है। तो इंटरव्यू बहुत ही कम मार्क्स का है, मेन यहाँ पर आपका रिटेन टेस्ट ही है और इसके बाद इंटरव्यू हो गया। मिनिमम क्वालिफाई स्टैंडर्ड देखिएगा तो चालीस प्रतिशत कम से कम आपको रिटेन टेस्ट में लाना पड़ेगा। कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट यानी कंप्यूटर से रिलेटेड टेस्ट होगा जिसमें आपका M S Word, M S Excel ये सब चीज़ें देखा जाएगा, आपको टाइपिंग करना ये सब आता है कि नहीं, कंप्यूटर चलाना आता है कि नहीं। इसके बाद तीस प्रतिशत मार्क्स का कंडीशन मिनिमम रखा गया इंटरव्यू। इंटरव्यू बीस मार्क्स का यानी छः मार्क्स मिनिमम आना चाहिए। इसके बाद देखिएगा सिलेबस, एग्जामिनेशन पैटर्न ये सब आगे बताया गया है। और यहाँ पर देखिएगा जनरल कैटेगरी के लिए फ़ी तो general B C B C W S साथ है तो एक हज़ार। अब देखिएगा कोर्ट की जो भी भर्ती आ रही है उसमें अच्छा खासा फी रखा जा रहा है। अभी सिविल कोर्ट की ही भर्ती आई थी तो आठ सौ रुपये रखा गया था और इसमें देखिएगा और आगे बढ़ करके एक हज़ार रुपये पेमेंट रखा गया, जो कि यहाँ पर बहुत अधिक है, इतना नहीं रखना चाहिए था, पाँच सौ के अंदर रखना चाहिए था। इसके बाद देखिएगा S C S T O H candidate के लिए पाँच सौ रुपये का फ़ी है, तो फ़ी बहुत अधिक रखा गया। फ़ी आपको ऑनलाइन पेमेंट करना है। सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन तो यहाँ पर चूज करने का ऑप्शन दिया गया है, तीन ऑप्शन आप चूज कर सकते हैं, पटना, हाजीपुर, मुजफ्फरपुर, तीन जगहों पर इसका सेंटर बनाया जाएगा।
इसके बाद देखिएगा अपॉइंटमेंट कैसे होगा, तो सबसे पहले यहाँ पर एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा, जो भी कैंडिडेट फॉर्म भरेंगे। इसके बाद एग्जाम लिया जाएगा, एग्जाम के बाद कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट, इसके बाद इंटरव्यू और फाइनल मेरिट जो है यहाँ पर तीनों में मार्क्स के आधार पर आपका तैयार किया जाएगा। इसके बाद ज्वाइनिंग, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, ये सब चीज़ें होगा। इसके बाद जनरल इंस्ट्रक्शन जो महत्वपूर्ण निर्देश है इन सभी चीज़ों के बारे में दिया हुआ है कि जो भी दिव्यांग अभ्यर्थी है और S C S T reservation से आते हैं तो उससे संबंधित आपको स्टेट गवर्नमेंट यानी बिहार गवर्नमेंट के अनुसार यहाँ पर सारा कुछ आपको देना पड़ेगा। तो इन सभी चीज़ों के बारे में है। इसके बाद फॉर्म भरते इसमें अपना नाम, email ID, pen, pin code, ये सब एड्रेस सही तरीके से आपको फिलअप करना है, गलती फिलअप नहीं करना है। इसके बाद और अन्य चीज़ों के बारे में देखिएगा तो और अन्य चीज़ों के बारे में देख लीजिए यहाँ से। यहाँ से सिलेबस और स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन देखना चाहिएगा तो देख लीजिए। इससे पहले आप ये देख लीजिए कि इसमें क्या कुछ क्वालिफिकेशन रखा गया है। मिनिमम क्वालिफिकेशन के बारे में देखिएगा यहाँ पर, तो यहाँ पर कहा गया अप्लीकेंट यानी अभ्यर्थियों के पास मस्ट यानी ये डिग्री जो भी मांगा जा रहा है इसमें होना चाहिए ट्रांसलेटर पोस्ट के लिए। ये जो होना चाहिए एक अगस्त 2022 तक आपके पास ये जो भी चीज़ें है डिग्री होना चाहिए। पहला यहाँ पर है graduation with English as one of the subject from recognise university. तो देखिए यहाँ पर जो भी ग्रेजुएट कैंडिडेट है सभी फॉर्म भर पाएंगे। यहाँ पर इंग्लिश से नहीं मांगा गया है graduation as one of the subject यानी सब्जेक्ट होना चाहिए। तो अगर आप ग्रेजुएट है और अगर आप दूसरे विषय से भी रहिएगा तो इंग्लिश तो रहता ही है एक सब्जेक्ट, हिंदी इंग्लिश इस तरह से, तो आप इस फॉर्म को भर पाइएगा। अपना देख लीजिए मार्कशीट और ये इसके बाद तीनों साल का अगर इंग्लिश एक सब्जेक्ट के रूप में है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसके बाद साथ में एक चीज़ और मांगा जा रहा है, तो यहाँ पर सिक्स मंथ का कोर्स कंप्यूटर एप्लीकेशन, तो यहाँ पर अगर आपके पास कंप्यूटर से रिलेटेड छः महीने का कोई भी कोर्स है तो इस फॉर्म को भर सकती है। ये इसलिए मांगा जा रहा है कि इसमें देखिएगा कंप्यूटर से रिलेटेड काम काज है, इसलिए यहाँ पर छः महीने का मांगा जा रहा है। इसके बाद यहाँ पर है प्रेफरेंस, अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट इंग्लिश या हिंदी में है तो आपको प्रेफरेंस दिया जाएगा। ये हो गया। इसके बाद है प्रेफरेंस आल्सो यहाँ पर दिया जाएगा अगर आप ये भाषा जानते, उर्दू, बांग्ला और कैथी जानते। कैथी बहुत पहले का है, तो जो डॉक्यूमेंट वाले चीज़ होता है हाई कोर्ट में क्या होता है कि ज़मीन ये सब चीज़ें से संबंधित केस आता है, तो अगर आप ये सब भाषा पहले का जानते रहिएगा तो फिर आपको यहाँ पर प्रेफरेंस दिया जाएगा। मेन जो यहाँ पर है ग्रेजुएशन होना चाहिए, साथ में इंग्लिश एक सब्जेक्ट के रूप में होना चाहिए। ये नहीं है कि इंग्लिश से ग्रेजुएशन होना चाहिए। तो लगभग सभी कैंडिडेट इस फॉर्म को भर पाएंगे। अगर आपका इंग्लिश ग्रेजुएशन में एक सब्जेक्ट के रूप में नहीं है तभी आप इस फॉर्म को नहीं भर पाइएगा, बाकी छः महीने का कंप्यूटर का कोर्स है। तो चलिए यहाँ से आपको संपूर्ण जानकारी मिल गया, सिलेबस क्या कुछ है। और चलिए सिलेबस के बारे में आप लास्ट में आप देख लीजिए, तो यहाँ पर सबसे लास्ट में दिया भी है।
यहाँ पर आप देखिएगा सिलेबस और एग्जामिनेशन पैटर्न। तो यहाँ पर क्या है कि तीन चरणों में परीक्षा होगी। यहाँ पर पहला रिटेन टेस्ट है, इसके बाद कंप्यूटर प्रोफेंसी टेस्ट और इंटरव्यू है। तो सबसे पहले जो रिटेन टेस्ट होगा, इसमें जनरल इंग्लिश यानी इंग्लिश से संबंधित मैक्सिमम तीस मार्क्स का है। इसके बाद हिंदी जो है यहाँ पर तीस मार्क्स का है और जीके बीस मार्क्स का, अस्सी मार्क्स का हो गया और इसके लिए पैंतालीस मिनट का आपको पौन घंटा का समय दिया जाएगा। इसके बाद कहा जा रहा है कि अगले पंद्रह मिनट में, नेक्स्ट पंद्रह मिनट यानी बीच में पंद्रह मिनट का गैप रहेगा और इसमें क्या किया जाएगा कि ओ एम आर सीट ये सब चीज़ें लिया जाएगा और क्वेश्चन पेपर डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा, ट्रांस आंसर सीट ये सब चीज़ें दिया जाएगा। होगा क्या है कि यहाँ पर ये जो दो परीक्षा है एक ही साथ लिया जाएगा। ये जो दो परीक्षा है दोस्तों रिटेन टेस्ट वाला, तो ये दोनों एक ही साथ होगा। तो सबसे पहले क्या होगा कि जनरल इंग्लिश ऑब्जेक्टिव टाइप का है तो ये ओ एम आर सीट पर होगा। तो ओ एम आर सीट पर अस्सी नंबर का यहाँ पर एग्जाम लिया जाएगा। फिर हिंदी तीस है और जी के बीस है। ओ एम आर सीट पर हो गया। अब एग्जाम कंप्लीट होने के बाद सभी कैंडिडेट से आपको अपने सीट से उठना नहीं है, पंद्रह मिनट का फिर बीच में गैप रहेगा। इस पंद्रह मिनट में ओ एम आर सीट जो आपको दिया गया था ओ एम आर सीट ले लिया जाएगा और फिर क्वेश्चन पेपर यहाँ पर ट्रांसलेट जो करना है इंग्लिश से हिंदी और हिंदी से इंग्लिश, तो उसका क्वेश्चन पेपर और आंसर सीट आपको दिया जाएगा। इसके लिए दो घंटा का समय मिलेगा और यहाँ पर साठ साठ क्वेश्चन पूछा जाएगा। टोटल एक सौ बीस क्वेश्चन हो गया। इसमें मिनिमम आपको अड़तालीस लाना है। तो यहाँ पर हो सकता है क्वेश्चन कम भी रह सकता है, यहाँ पर क्वेश्चन के बारे में नहीं है, लेकिन साठ साठ है तो साठ क्वेश्चन ही रहेगा इंग्लिश हिंदी में, तो इसलिए यहाँ पर दो घंटे का समय दिया गया है। अब ये कंप्लीट होने के बाद ये जो है दूसरे दिन होगा, ज़रूरी नहीं है कि उसी दिन होगा कंप्यूटर से रिलेटेड टेस्ट। तो word processing test M S Word में दस मार्क्स का है और test in speed sheet M S Excel में M S Word M S Excel का आपको ज्ञान होना चाहिए और इंटरनेट प्रोफेंसी, इसमें इंटरनेट से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, जैसे कंप्यूटर क्या है, कंप्यूटर का जो भी पार्ट होता है उससे रिलेटेड। टोटल पच्चीस हो गया, इसमें से दस लाना है और इसके लिए आपको आधा घंटा का टाइम दिया जाएगा। इसके बाद इंटरव्यू है, तो इंटरव्यू में यहाँ पर बीस मार्क्स का और पाँच मार्क्स आपको मिलेगा अगर आप उर्दू, बांग्ला, कैथी ये सब भाषा जानते हैं तो यहाँ पर आपको वेटेज मिलेगा। और ये कैसे होगा तो इन सभी चीज़ों के बारे में आगे बताया गया है। तो एग्जाम पैटर्न के बारे में फिर से समझ लीजिए। सबसे पहले यहाँ पर तीस इंग्लिश, हिंदी और जीके का अस्सी मार्क्स का ऑब्जेक्टिव टाइप का एग्जाम ओएमआर सीट पर लिया जाएगा, पैंतालीस मिनट का हो गया। और उसी दिन उसी सेंटर पर फिर से यहाँ पर आपको 120 मार्क्स का एग्जाम देना, यानी इस तरह से 200 हो गया। और ये जो होगा इंग्लिश से हिंदी ट्रांसलेट करना, हिंदी से इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है, ये हो गया। अब इसके बाद ये कंप्लीट होने के बाद 25 मार्क्स का कंप्यूटर से रिलेटेड टेस्ट है और फिर यहाँ पर देखिएगा 20 प्लस पाँच पच्चीस इस तरह से हो गया। तो यानी एग्जाम जो टोटल है दोस्तों दो सौ प्लस ढाई पचास, तो यानी टोटल ढाई सौ का है और ये ढाई सौ में मार्क्स के आधार पर ही आपका मेरिट बनने वाला है। अब रिटन टेस्ट का सिलेबस देख लीजिए, जनरल इंग्लिश का सिलेबस है, यहाँ पर इंग्लिश का सभी ग्रामर सेक्शन यहाँ पर दिया हुआ है। इसके बाद देखिएगा हिंदी का, तो हिंदी में यहाँ पर व्याकरण, शब्द रूपांतरण, लिंग वचन कारक, इसके बाद शुद्ध अशुद्ध वर्तनी, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, ये सब पूछा जाएगा। और हिंदी इंग्लिश दोनों तीस तीस का है। इसके बाद जीके यहाँ पर है, तो जीके में यहाँ पर history, polity, geography, economics, Bihar से रिलेटेड टोटल मिलाकर के बीस क्वेश्चन पूछा जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको निगेटिव मार्किंग को लेकर डाउट होगा, तो यहाँ पर देखिएगा there shall not be negative marking, यानी निगेटिव मार्किंग नहीं है, इसलिए आपको सभी ऐसी क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है। और बाकी डिस्क्रिप्टिव टेस्ट होगा इंग्लिश से हिंदी ट्रांसलेट से संबंधित, तो डिस्क्रिप्टिव टेस्ट इसके बारे में यहाँ पर दिया हुआ है। यहाँ पर देखिएगा इंग्लिश से हिंदी, तो यहाँ पर तीस मार्क्स का होगा, पैसेज दिया हुआ रहेगा, दो पैसेज, पैसेज वाला क्वेश्चन रहेगा, ये नहीं कि वन लाइन वाला, दो पैसेज यहाँ भी रहेगा इंग्लिश से हिंदी और तीस मार्क्स का, उसी को ट्रांसलेट करके आप लिख दीजिए। इसके बाद देखिएगा कंप्यूटर प्रोफेंसी टेस्ट, तो एम एस वर्ड से संबंधित यहाँ पर पूछा जाएगा, दस मार्क्स का, एम एस एक्सेल दस और इंटरनेट प्रोफेंसी पाँच मार्क्स। इसके बाद इंटरव्यू हो गया, तो इंटरव्यू बहुत अधिक नहीं है, बीस मार्क्स का, और पाँच मार्क्स अगर आप ये सब भाषा ट्रांसलेशन ये सब आपको आता है तो आपको दिया जाएगा। कैथी उर्दू बांग्ला है। तो यहाँ से दोस्तों आपको संपूर्ण जानकारी मिल गया इस फॉर्म को कौन-कौन फिलअप करेंगे और फॉर्म भरने की प्रक्रिया के बारे में भी आप देख ही लिए कि लिंक दिया हुआ था, उस लिंक पर क्लिक कीजिएगा। इसके बाद न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक कीजिएगा। इसके बाद आपको फॉर्म फिलअप करना है, फॉर्म का क्या कुछ फी लगेगा, कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट लगेगा, इन सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पर दिया हुआ है। तो दोस्तों अगर आप सभी चैनल पर नए हैं तो फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह हम आप लोगों को हंड्रेड परसेंट सही और संपूर्ण जानकारी बताते हैं, तो देर किस बात की, फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जुड़ जाइए।